नमस्कार, आप सभी का BYJU'S exam prep IAS Hindi में बहुत स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज की इस क्लास में हम द हिंदू समाचार पत्र में 11 फरवरी 2022 को प्रकाशित प्रमुख समाचारों और संपादकीयों का विश्लेषण करेंगे और इसके माध्यम से आप अपनी सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी को मजबूती से आगे बढ़ा सकते हैं। आप सभी के लिए एक घोषणा है, हमारे द्वारा आप सभी के लिए एक वर्कशॉप का आयोजन किया जा रहा है जो कि पूर्णतः निःशुल्क है। इस वर्कशॉप के माध्यम से IAS की परीक्षा में एक सफल अभ्यर्थी के द्वारा अपनी यात्रा के अनुभवों को आप सभी के साथ साझा किया जाएगा, जिसको समझ करके आप भी अपनी इस यात्रा को सुगम बना सकते हैं और IAS बनने के अपने सपने को एक मूर्त रूप प्रदान कर सकते हैं। इस वर्कशॉप का आयोजन 13 फरवरी 2022 को शाम 4 बजे से किया जाएगा। इसमें शामिल होने के लिए पंजीकरण का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जिस पर रजिस्टर करके आप इसमें शामिल हो सकते हैं। स्टूडेंट्स, अब देखते हैं आज की क्लास के विषय कौन-कौन से हैं। आप देख सकते हैं, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे स्थानीय नौकरियों में आरक्षण और संवैधानिक प्रश्न। अगला विषय होगा राज्यपाल पद और संघीय ढांचा। इसके बाद हम देखेंगे गलत संकेत। इसके माध्यम से हम न्यायपालिका और कार्यपालिका के द्वारा हाल ही में कुछ विवादास्पद कदमों के विषय में बात करेंगे। इसके बाद हम प्रयोगशाला में सूर्य के निर्माण के संदर्भ में कुछ बातें करेंगे और अंत में हम बात करेंगे मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्नों की, जिनका संबंध इन्हीं समाचारों के साथ में होगा और इनके उत्तरों की संरचना क्या हो सकती है ये भी आपको बताया जाएगा। शुरुआत करते हैं अपने पहले विषय से, स्थानीय नौकरियों में आरक्षण और संवैधानिक प्रश्न। स्टूडेंट्स, इस समाचार को पेज संख्या 6 से लिया गया है। इसे हम सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र संख्या 2 से जोड़ सकते हैं भारतीय संविधान के खंड के साथ में। अब अगर आप यहाँ पर वर्तमान संदर्भ को समझें कि आखिर यह विषय उभर कर हमारे सामने क्यों आ रहा है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी भारत के सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा कुछ ही समय में स्थानीय उम्मीदवारों के हरियाणा राज्य रोजगार अधिनियम या हरियाणा अधिनियम पर रोक हटाने के लिए एक याचिका पर सुनवाई की जाएगी। अगर हम इस अधिनियम की बात करें तो इसे पिछले वर्ष हरियाणा राज्य के द्वारा लाया गया था, जिसके माध्यम से वहां पर निजी क्षेत्र के अंदर में स्थानीय निवासियों के लिए 75% नौकरियों को सुरक्षित कर दिया गया था। इसे लागू किया गया है 2022 में, लेकिन इसके संबंध में कई सारे विवाद हैं।
और इन विवादों को ध्यान में रखते हुए पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय के द्वारा इसके ऊपर में रोक लगा दी गई। इसी रोक को हटाने के लिए यहाँ की सरकार के द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं, जिसके संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा सुनवाई की जाएगी। हम सबसे पहले यहाँ पर इस बात को जान लेते हैं कि यहाँ पर जिन नौकरियों को आरक्षित किया गया है निजी क्षेत्र के अंदर में हरियाणा राज्य के निवासियों के लिए, ये ऐसी नौकरियां हैं जिनमें एक महीने में तीस हजार रुपए तक के वेतन का भुगतान किया जाता है। ऐसे जितने भी कर्मचारी किसी भी संस्था के अंदर में काम करते होंगे, वहां के जो भी एम्प्लॉयर होंगे, नियोक्ता होंगे, उनको एक पोर्टल के ऊपर में ऐसे कर्मचारियों का ब्यौरा देना पड़ेगा। यहाँ पर कुछ एक सेवाओं को इससे मुक्त रखा गया है, जैसे नए स्टार्टअप हो गए, इसके अलावा नई सूचना प्रौद्योगिकी सक्षम सेवाएं हो गई, इसके अलावा घरेलू श्रमिक हो गए, खेतों में काम करने वाले मजदूर हो गए, अभी इन सेवाओं को इससे मुक्त रखा गया है। इसके साथ साथ में स्थायी निवासी की जो परिभाषा है उसमें पांच वर्ष की समय सीमा को यहाँ पर निर्धारित किया गया है। अगर हम पूर्व में इस सीमा को देखें तो यह हरियाणा राज्य के संदर्भ में पंद्रह वर्ष हुआ करती थी। दरअसल पांच वर्ष करने का यहाँ पर जो मकसद है वो ये है ताकि जो निजी क्षेत्र की कंपनियां हैं उनको ऐसे श्रमिकों को खोजने में समस्याओं का सामना न करना पड़े। अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि इस विषय से संबंधित कई सारे संवैधानिक प्रश्न हमारे सामने उभर करके आते हैं। जैसे अगर हम संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक जी की बात करें तो यह कहता है कि कोई भी व्यक्ति अपनी मर्जी के अनुसार किसी पेशे, व्यापार या व्यवसाय को अपना सकता है। इसके अलावा अनुच्छेद सोलह यह कहता है कि जन्म स्थान और निवास सहित कई आधारों पर भेदभाव को प्रतिबंधित किया जाएगा। अब अगर आप इन दोनों को जोड़ करके समझें, दरअसल अगर हम अनुच्छेद उन्नीस वन जी के आधार पर इस बात को देखते हैं तो यहां पर कोई व्यक्ति किसी दूसरे राज्य के अंदर में जाकर के जो व्यापार कर सकता है, व्यवसाय कर सकता है, उस पर एक प्रकार का प्रतिबंध आरोपित करने की कोशिश इस अधिनियम के द्वारा की जा रही है। इसके अलावा अनुच्छेद सोलह जो कि इस बात की व्याख्या करता है कि सरकारी नौकरियों के अंदर में किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। हालांकि हम सभी लोग इस बात को जानते हैं कि हमारे संविधान में आरक्षण का प्रावधान किया गया है, लेकिन आरक्षण के प्रावधानों को हम लोग जब देखते हैं तो वो पिछड़े वर्गों के संदर्भ में, अनुसूचित जातियों, जनजातियों के संदर्भ में है, जो कि सामाजिक रूप से पिछड़े हुए हैं। तो वहां पर जो आरक्षण के प्रावधान किए गए हैं उनके तार्किक आधार हैं, वो भारत के अंदर में क्षेत्रवाद की भावना को आगे बढ़ाने वाले नहीं हैं। लेकिन यहां पर अगर हम देखते हैं तो अनुच्छेद सोलह इस बात को भी कहता है कि निवास और जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। लेकिन अगर हम ऐसे अधिनियमों को देखते हैं, दरअसल स्टूडेंट्स यह अधिनियम केवल हरियाणा के द्वारा नहीं लाया गया है, ऐसा अधिनियम हम आंध्र प्रदेश के अंदर में भी देख रहे हैं।
इसके अलावा कई अन्य राज्यों ने भी इसके संबंध में घोषणाएं की हैं। तो कहने का अर्थ यहाँ पर यह हुआ कि ये एक बड़ी समस्या को दिखा रहा है जो कि हमारे यहाँ पर पैदा हो रही है। खैर, अनुच्छेद 16 के संदर्भ में अगर हम इस बात को समझें तो संसद के द्वारा जन्म स्थान और निवास के संदर्भ में नियमों का निर्माण किया जा सकता है सरकारी नौकरियों को ध्यान में रखते हुए। अगली बात जो आप और ध्यान रखें कि अगर यहाँ पर इसके संदर्भ में नियम बनाए जाएंगे तो वो संसद के द्वारा बनाए जाएंगे, ना कि राज्य की विधानसभाओं के द्वारा बनाए जाएंगे। अगर आप यहाँ पर वर्तमान विवाद को समझें तो यहाँ पर जो स्थायी निवास की बात की जा रही है और इसके संदर्भ में जो नियम बनाया गया है वो राज्य की विधानसभा के द्वारा बनाया गया है। यहाँ पर राज्य की बात करें तो हरियाणा की हम बात कर रहे हैं, या फिर हम आंध्र प्रदेश की बात भी कर सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर दो विषय तो ये हो गए। अब इसी के संदर्भ में कुछ एक केसेस हैं जिनके ऊपर आपको निगाह डालनी चाहिए, जैसे टीएमए पाई फाउंडेशन केस 2002 और पीए इनामदार केस 2005। अगर हम इस केस की बात करें तो पाई फाउंडेशन केस के अंदर में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये कहा गया था कि जो शैक्षणिक संस्थान है, ध्यान रखना आप लोग, शैक्षणिक संस्थानों की बात हो रही है, तो ये जो है ये अपने प्रबंधन के लिए स्वायत्त है, इसमें सरकार के द्वारा हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा। हालांकि इसके बाद 2005 में सुप्रीम कोर्ट ने इसमें एक और बात जोड़ी। उन्होंने कहा कि ऐसे निजी शैक्षणिक संस्थान जो कि राज्य के द्वारा वित्तीय सहायता प्राप्त करते हैं तो वहां पर सरकार हस्तक्षेप कर सकती है, लेकिन जो सारी फंडिंग अपने आप करते हैं तो वहां पर किसी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा। इसके बाद 2005 में ही हमारी सरकार के द्वारा एक संविधान संशोधन किया गया और इसके माध्यम से यह कहा गया कि सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों और अनुसूचित जातियों, जनजातियों के लिए निजी शिक्षण संस्थानों में आरक्षण प्रदान किया जाएगा। दरअसल अगर आप इसकी पृष्ठभूमि को समझें तो यहाँ पर सरकार के द्वारा यह प्रयास किया जा रहा था कि शिक्षा के मूल अधिकार को जो लाया गया है उसे और मजबूती प्रदान की जाए। लेकिन आप इस बात को भी ध्यान रखें कि यहाँ पर निजी संस्थानों के अंदर में जहां नौकरियां आदि प्रदान की जाती हैं, निजी क्षेत्र के नौकरियों के संदर्भ में आरक्षण की बातें नहीं की जा रही थी। ये बिल्कुल एक नई बात है जो हमारे सामने उभर करके आ रही है। तो अब तक हम लोगों ने जो प्रक्रिया देखी है निजी क्षेत्रों के संदर्भ में मुख्य रूप से, तो वो निजी शिक्षण संस्थानों तक सीमित हमें दिखाई पड़ती है। इसके अलावा जो यहाँ पर अगला विषय है वो है कि क्या 75% आरक्षण की अनुमति संविधान देगा, क्योंकि उन्नीस सौ बानवे के इंदिरा साहनी केस के अंदर में सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को मेंशन किया था कि आरक्षण की जो अधिकतम सीमा है वो 50% रहेगी और अत्यधिक विवादास्पद विषयों में या जहां पर बहुत ही अधिक जरूरत होगी, संवेदनशील विषय होंगे, समाज में समानता की स्थापना करने के लिए 50% की इस सीमा से आगे बढ़ा जा सकता है। लेकिन अभी तक जो नियम हमारे सामने है वो 50% का नियम है। हालांकि कुछ एक मामलों में हमने इस बात को देखा है, खासतौर पे नौकरियों के संदर्भ में सरकारी क्षेत्र को ध्यान में रखते हुए कि 50% की यह सीमा आगे बढ़ाई गई है, लेकिन ये वो केसेस रहे हैं जहां पर उनकी अत्यधिक आवश्यकता थी। अब यहां पर आप एक बात को ध्यान रखिएगा, न्यायपालिका की निगाह में इस बात को तार्किक रूप से सिद्ध करना पड़ेगा कि 75% के आरक्षण की जिस सीमा का निर्धारण किया गया है क्या वो तार्किक है। अब इस बात को आप इस प्रकार से भी समझें कि महाराष्ट्र के अंदर में मराठा आरक्षण के संबंध में प्रावधान किए गए थे, जिनको सुप्रीम कोर्ट ने मई 2021 में रद्द कर दिया था। तो अब यहां पर एक विषय हमारे सामने और उभर करके आता है कि ये तो संवैधानिक प्रश्न हो गए जो यहां पर शामिल हैं, लेकिन आखिर ये घटनाएं घट क्यों रही हैं, राज्य आखिर ऐसा कर क्यों रहे हैं? जब इन कारणों को हम तलाशते हैं तो इसमें एक बड़ा विषय है वोट बैंक की राजनीति। दरअसल स्टूडेंट्स, जो प्रवासी मजदूर होते हैं वो किसी राज्य के अंदर में एक बहुत बड़ा वोट बैंक होते हैं, लेकिन वो नौकरी करने के लिए चले जाते हैं किसी दूसरे राज्य के अंदर में। ऐसे में उनके वोटों का लाभ नहीं मिल पाता है वहां के स्थानीय राजनीतिक दलों को। ऐसे में विषय उभर करके आया जॉब फॉर लोकल लेजिस्लेशन, कि जो स्थानीय लोग हैं उनके लिए नौकरियों में आरक्षण के संबंध में प्रावधान किए जाएं, जिसके माध्यम से इन मजदूरों को उनके राज्यों के अंदर में रहने के लिए प्रोत्साहित किया जा सके। एक अगला विषय है यहाँ पर बेरोजगारी, और खासतौर पर कोविड नाइन्टीन महामारी के बाद के अगर हम आंकड़ों को देखें तो भारत के कई सारे राज्यों में अगर हम बात करें हरियाणा की ही, तो वहां पर बेरोजगारी एक बहुत बड़े स्तर तक पहुंच गई, जिससे बचने के लिए, असंतोष को दूर करने के लिए इस प्रकार के नियम बनाए जा रहे हैं। इसके अलावा कई क्षेत्रों में हम इस बात को भी देखते हैं कि जब सरकार उद्योग धंधों के लिए भूमि का अधिग्रहण करती है तो वहां के जो स्थानीय निवासी हैं जिनसे इस जमीन को लिया जा रहा होता है, वो ये शर्तें रख देते हैं कि यहाँ पर जो उद्योग धंधे लगाए जाएंगे उनमें हमको नौकरियां दी जाएंगी या हमको नौकरी देने में एक प्राथमिकता को तय किया जाएगा। तो ये विषय यहाँ पर जुड़े हुए हैं जो इसके बड़े कारणों में है। अब यहाँ पर चुनौतियां कौन-कौन सी जुड़ी हुई हैं? दरअसल अगर आप यहाँ पर देखें तो अब यहाँ पर कई सारे ऐसे राज्य होंगे जो अमीर हैं, कई सारे राज्य गरीब हैं। तो अगर अब गरीब राज्यों के जो लोग हैं इनको जो रिच स्टेट्स हैं, अमीर राज्य हैं, यहाँ पर जाने से रोक दिया जाएगा और मान लीजिए इस अमीर राज्य ने भी ऐसे ही कुछ नियम बनाए तो इन्हें तो कोई समस्या नहीं, तो अमीर हैं, ये तो ठीक है, नहीं आए कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जो गरीब राज्य हैं जिनके मजदूर अन्य राज्यों में जाते हैं अवसरों की तलाश में, रोजगार की तलाश में, उनके सामने एक समस्या पैदा हो जाएगी और ऐसे में राज्यों में आय असमानता में एक बड़ी वृद्धि हमको देखने को मिल सकती है, जो कि निश्चित रूप से असंतोष को बढ़ाएगी। इसके अलावा एक राष्ट्र के रूप में भारत के लिए भी गंभीर परिणाम हो सकते हैं। भारत में आक्रामक क्षेत्रवाद में वृद्धि हो सकती है। इसके अलावा यहाँ विशेषज्ञ ये बात भी कह रहे हैं कि हमारे संविधान के जो मूल संरचना है, अर्थात बेसिक स्ट्रक्चर की बात करें तो हमारे बेसिक स्ट्रक्चर में इस बात को कहा गया है कि भारत एक राज्यों का संघ है, न कि स्वतंत्र राज्यों का एक समूह है। अब यहां पर यह बात समझने वाली है कि अगर ये राज्य इस तरीके से व्यवहार करेंगे, दूसरे राज्य के लोगों को अपने क्षेत्र में आने से रोकेंगे, तो निश्चित रूप से जो हमारे भारतीय संविधान की एक संरचना है जो कहती है कि हम राज्यों के एक संघ के रूप में है, पूरा भारत एक क्षेत्र है जहां पर आप जा सकते हैं, काम कर सकते हैं। हालांकि इस संबंध में कई सारे दूसरे नियम भी बनाए गए हैं अनुच्छेद 371 के संदर्भ में, लेकिन वो युक्त युक्त है, मतलब तार्किक है, उनसे संविधान सहमत है, न्यायपालिका सहमत है कि ऐसा कोई क्षेत्र है जहां जनजातियां रहती हैं। अब वहां पर अगर अन्य क्षेत्रों के लोग जाकर के रहेंगे तो उनके संस्कृत सभ्यता का अंत होना शुरू हो जाएगा। तो ऐसे जो प्रावधान किए गए हैं वो तार्किक हैं, लेकिन इस तरीके से सिर्फ अपने क्षेत्र को ध्यान में रखते हुए, उसके आर्थिक विकास को ध्यान में रखते हुए लोगों के आवागमन को इस तरीके से प्रतिबंधित कर देना, तो इसके संदर्भ में विशेषज्ञ सहमत नहीं है और यहाँ पर कुछ बड़ी चुनौतियां निहित हैं। अब देखने वाली बात यहाँ पर यह है कि सुप्रीम कोर्ट आखिर करेगा क्या। यहाँ पर कई सारे विषय हैं, जैसे अगर हम बात करें आंध्र प्रदेश की तो उससे जुड़ा हुआ मुद्दा भी वहां के हाई कोर्ट में लंबित है। तो यहाँ पर क्या सुप्रीम कोर्ट इस बात का इंतजार करेगा कि जो दूसरे हाई कोर्ट हैं वो पहले निर्णय कर दें फिर हम निर्णय देंगे बाद में, या फिर इन सारे केसेस को सुप्रीम कोर्ट अपने पास मंगा लेगा और उसके बाद इनके ऊपर में शुरू से सुनवाई करते हुए एक अंतिम निर्णय तक पहुंचेगा। तो यहाँ पर देखने वाले विषय होंगे। लेकिन अगर हम इस बात को समझें कि आगे की राह क्या हो सकती है, राज्यों को इस प्रकार के प्रयासों से बचना चाहिए और इसकी जगह पर उन्हें आर्थिक सुधार सुनिश्चित करने के लिए प्रयास करने चाहिए। युवाओं के लिए कौशल प्रशिक्षण के कार्यक्रम चलाने चाहिए, उचित शिक्षा के साथ पर्याप्त रोजगार के अवसर प्रदान करने चाहिए और एक ऐसा ढांचा बनाने की आवश्यकता है जहां काम के लिए सुरक्षित अंतर्राज्यीय प्रवास की सुविधा उपलब्ध हो। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले समाचार को। इस समाचार को पेज संख्या सात से लिया गया है और इसे हम सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र संख्या दो के साथ में जोड़ सकते हैं।
भारतीय संविधान उपखंड के साथ में। दरअसल ये समाचार राज्यपाल का पद और संघीय ढांचे के विषय में बात करता है और दो उदाहरण हैं, एक तमिलनाडु का है और एक पश्चिम बंगाल का है। आप यहां पर देखें, दरअसल राज्यपाल आर एन रवि ने तमिलनाडु विधानसभा द्वारा पारित राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा अर्थात नीट या national eligibility cum entrance test के विधेयक को वापस लौटा दिया। इसके अलावा पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जगदीप धनखड़ और मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के बीच चल रही लड़ाई, ये दोनों घटनाएं भारत की राजनीति में राज्यपालों की भूमिका को और उससे जुड़ी हुई समस्याओं को हमारे सामने रेखांकित करती हैं। और इसको समझाने के पहले मैं थोड़ा सा पृष्ठभूमि की तरफ आपको और लेकर के चलता हूं। दरअसल स्टूडेंट्स, जब हमारा देश आजाद हुआ तो राज्यों के अंदर में और केंद्र के अंदर में एक ही दल की सरकार को मुख्य रूप से हम लोग देखते थे। लेकिन 1965 के बाद और खास तौर पर 1975-76 के बाद भारत की राजनीति में एक बड़ा परिवर्तन होना शुरू हुआ। परिवर्तन इस बात का था कि केंद्र के अंदर में और राज्य के अंदर में अलग-अलग दलों की सरकारें आना शुरू हुई। शुरुआती दौर में अगर हम लोग देखें, जहां पर केंद्र में भी एक ही पार्टी की सरकार है, राज्य में भी उसी पार्टी की सरकार है, तो केंद्र और राज्य के बीच तनाव की बात उभर करके आती नहीं थी। लेकिन जैसे-जैसे इस विषय में परिवर्तन आते चले गए, वैसे-वैसे केंद्र और राज्य के बीच तनाव भी बढ़ते हुए चले गए। इसके संदर्भ में समस्या को हल करने के लिए कई सारे प्रयास भी किए गए हैं, चाहे वो राजमन्नार समिति हो, सरकारिया समिति हो, पंछी आयोग हो, इन सबके द्वारा। लेकिन हालिया संदर्भों को जरा देखते हैं हम लोग। दरअसल स्टूडेंट्स, राज्य के गैर निर्वाचित प्रमुख के रूप में हम केंद्र में देखते हैं राष्ट्रपति को और राज्यों में देखते हैं राज्यपाल को। सरकार के निर्वाचित प्रमुख के रूप में केंद्र में हम देखते हैं प्रधानमंत्री को, राज्य में देखते हैं मुख्यमंत्री को। जब संविधान सभा में इस विषय पर बात उठी कि आखिर राज्यपाल और राष्ट्रपति के जो पद हैं ये क्या निर्वाचित होने चाहिए, तब विषय ये उभर करके आ गया कि अगर एक राज्य के अंदर में दो बड़े पद निर्वाचित कर दिए जाएंगे तो शक्ति संतुलन बिगड़ सकता है। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए राष्ट्रपति के लिए एक चुनाव प्रक्रिया का निर्धारण किया गया। हालांकि ऑन एन एवरेज हम लोग इस बात को समझते हैं कि जो राष्ट्रपति का पद है वो लोकप्रिय रूप से जनता के द्वारा सीधे रूप से तो चुना गया नहीं होता है, अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होते हैं। लेकिन अगर हम राज्यपाल को देखते हैं तो उनकी जो स्थिति है वो एक प्रकार में एक नियुक्ति वाले पद की है, जहां पर केंद्र में जो सरकार है उसकी सलाह के आधार पर राष्ट्रपति के द्वारा किसी व्यक्ति को किसी राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया जाता है। अगर हम राष्ट्रपति के पद को देखें तो उनके पास संविधान को ध्यान में रखते हुए आने वाले किसी भी विषय को संबोधित करने की जिम्मेदारी है, देखने की जिम्मेदारी है। और ऐसे में अगर वो कोई सलाह देते हैं तो उसे नजरअंदाज भी नहीं किया जाता है। लेकिन अक्सर ये विषय उठते रहे हैं कि राज्यों के जो राज्यपाल हैं वो केंद्र सरकार के एजेंट के रूप में कार्य करते रहे हैं। अगर हम बात करें भारत की भूतपूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी की, तो उन्होंने अपने कार्यकाल के अंदर में 30 से अधिक बार अनुच्छेद 356 का प्रयोग किया राज्य के जो राज्यपाल हुआ करते थे उनकी सलाह के आधार पर। हालांकि उस बीच में भी कई सारे ऐसे राज्यपाल रहे जिन्होंने केंद्र की इच्छा के अनुरूप कार्य नहीं किया और अपनी अंतरात्मा और संविधान की मर्यादाओं को ध्यान में रखते हुए कार्य किया। अब यहाँ पर एक बात बहुत महत्वपूर्ण है, राज्यपाल और मुख्यमंत्री के बीच बातचीत। दरअसल स्टूडेंट्स, अगर आप इस विषय को समझें तो इसको आप इस बिंदु के साथ जोड़ करके बढ़िया से समझ सकते हैं। दरअसल राज्यपाल जो होता है राज्य के कामकाज के विषय में वो मुख्यमंत्री से सलाह कर सकता है, उसको निर्देश भी दे सकता है। लेकिन इस बात को हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि अनुच्छेद 163 ये बात कहता है कि राज्यपाल उस राज्य के मंत्रिपरिषद की सहायता और सलाह से ही कार्य करेगा। इसका अर्थ क्या हुआ कि जो वास्तविक शक्ति है वो निर्वाचित सरकार के पास है, ना कि राज्यपाल के पास में है। राज्यपाल निश्चित रूप से राज्य के प्रमुख के रूप में दिखाई पड़ते हैं, लेकिन ये महज एक प्रतिनिधि मूलक संस्था के रूप में है। जैसे अगर हम पश्चिम बंगाल की बात करते हैं तो वहां के राज्यपाल सोशल मीडिया पर कई बारी सरकारी नीतियों के, उनके कामकाज के विषय में उनकी आलोचना करते हुए दिखाई पड़ते हैं। अब यहाँ विशेषज्ञ ये कहते हैं कि यहाँ पर अगर बातचीत होगी और बातचीत गोपनीय होनी चाहिए, जिससे लोगों का व्यवस्था के ऊपर में भरोसा बना रहता है और जो भी विवाद के विषय हों उन्हें गोपनीय तरीके से सुलझाना चाहिए, ताकि लोगों के सामने ये विवाद की स्थितियां ना आए, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो जनता का लोकतंत्र में भरोसा घटता हुआ चला जाता है। अब चलते हैं तमिलनाडु की तरफ और यहाँ पर नीट परीक्षा के संदर्भ में जिस कानून को वहां के राज्यपाल के द्वारा रोका गया है, यहाँ पर देखिए, ये बात हम सभी लोग जानते हैं कि कई सारे ऐसे विषय होते हैं राज्य के अंदर में जहां पर राज्यपाल ऐसे कानूनों को राष्ट्रपति की सलाह के लिए, उनके मशवरे के लिए संरक्षित कर लेते हैं। मतलब ये राज्यपाल की एक विवेकाधीन शक्ति है जिसका इस्तेमाल बहुत सोच समझ के साथ करना चाहिए ताकि तनाव की स्थितियां ना बने और बहुत तार्किकता के साथ में ये कार्य होना चाहिए। लेकिन यहां पर जिस प्रकार से केंद्रीय कानून के साथ संघर्ष की स्थिति को ना बताते हुए, उसको स्पष्ट ना करते हुए कोई ऐसा तर्क प्रस्तुत नहीं किया गया जिससे तमिलनाडु की सरकार संतुष्ट हो सके, इस कानून को रोक दिया गया। तो ऐसे में तमिलनाडु के अंदर भी एक तनाव की स्थिति पैदा हुई है। अब यहां पर आप लोग देखें कि हमारे संविधान के निर्माताओं में से एक अंबेडकर सर ने और भूतपूर्व राष्ट्रपति नारायणन सर ने इस बात को जोर देकर कहा था कि दोष संविधान का नहीं है, बल्कि इसे चलाने वालों का है। भारत में और भी कई सारे राज्य हैं जहां पर केंद्र सरकार के द्वारा नियुक्त किए गए राज्यपाल काम कर रहे हैं। उन राज्यों के अंदर में दूसरे दलों की सरकारें भी हैं, लेकिन वहां पर हमें इतना तनाव देखने को नहीं मिलता जितना कि हम पश्चिम बंगाल और तमिलनाडु में देख रहे हैं। तो यहां पर अंबेडकर जी का यह कथन हमें सही दिखाई पड़ता है। इसके अलावा राज्यपाल की नियुक्ति के संदर्भ में भी कई सारी सिफारिशें की गई हैं। मसलन किसी राज्य के अंदर में जब राज्यपाल की नियुक्ति की जाए तो वहां के मुख्यमंत्री से भी सलाह कर ली जाए, पहला विषय है। एक विषय यहां पर यह है कि मुख्यमंत्री को इतनी आजादी दी जाए कि वो राज्यपाल के रूप में किसी वरिष्ठ सहायक को चुन सके। एक विषय यहां पर और है कि राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, मुख्यमंत्री मिलकर के किसी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति के संदर्भ में फैसला लेंगे। इसी संदर्भ में अगर हम कुछ समितियों को याद करना चाहें तो आप लोग ध्यान रखें, राजमन्नार समिति, सरकारिया आयोग, पुंछी आयोग, इनके माध्यम से इस समस्या को हल करने के संबंध में उपाय सुझाए गए थे। अगर आप इसके संदर्भ में उत्तर लिखें और इन समितियों का नाम भी आप वहां पर लिख सकते हैं तो निश्चित रूप से अन्य विद्यार्थियों की तुलना में आप थोड़ा बढ़त में रहेंगे। अब यहाँ पर भविष्य की राह क्या हो सकती है स्टूडेंट्स? निश्चित रूप से राज्यपालों के लिए एक आचार संहिता के संबंध में विचार किया जा सकता है और इस आचार संहिता के माध्यम से कुछ मानदंड और कुछ सिद्धांत बनाए जा सकते हैं जो कि इस बात को निर्धारित करेंगे कि राज्यपाल अपनी विवेकाधीन शक्तियों और जो उसके सामान्य रूप से शक्तियां हैं उनका कार्यान्वयन, उनका प्रयोग किस प्रकार से करेंगे। इसके अलावा राज्यपाल कार्यालय के दुरुपयोग को रोकने के लिए भारत में संघवाद को और अधिक मजबूत करने की आवश्यकता है। संघवाद का अर्थ यहां पर क्या है स्टूडेंट्स? केंद्र और राज्य की शक्तियों का स्पष्ट बंटवारा। जब हमने आजादी प्राप्त की थी तब हमारे सामने अलग स्थितियां थी, अलग हालात थे और एक देश के रूप में हमें बहुत आगे बढ़ना था, अनेकों चुनौतियां थी। इसके लिए हमने कुछ ऐसे नियम बनाए अपने संविधान के अंदर में जो कि केंद्र को अधिक शक्तियां प्रदान करते हैं। लेकिन शांति काल के अंदर में जो राज्यों की शक्तियां हैं वो थोड़ी अधिक होनी चाहिए। हालांकि हम सभी इस बात को जानते हैं कि राज्यों की शक्तियां भारत की एकता और अखंडता के विपरीत नहीं हो सकती हैं, लेकिन फिर भी संघवाद को मजबूत करने की आवश्यकता रहती है ताकि केंद्र राज्यों के अधिकारों का अतिक्रमण न कर सके। इसके अलावा राज्यपाल केंद्र सरकार का एजेंट नहीं है, इस बात को और अधिक रूप से स्पष्ट करने की आवश्यकता है। वो एक संवैधानिक पद पर बैठा हुआ अत्यंत जिम्मेदार व्यक्ति है जो कि एक राज्य के अंदर में व्यवस्था को बनाए रखने में एक बड़ी भूमिका निभाता है और उसे अपने उत्तरदायित्वों का निर्वहन करते हुए निष्पक्षता को बनाए रखना चाहिए। और इसी संदर्भ में कई सारे विशेषज्ञों ने, आयोगों ने इस बारे में सिफारिशें की हैं।
कि राज्यपाल किसी ऐसे व्यक्ति को बनाया जाना चाहिए जो गैर राजनीतिक रहे, या अगर राजनीतिक पृष्ठभूमि से आ रहा है और एक बार राज्यपाल बन जाता है तो भविष्य में दोबारा वो सक्रिय राजनीति में लौट करके नहीं आ सकता। जैसे हम लोग कई बार देखते हैं कि ऐसे लोग भी हैं जो कि राज्यपाल के पद पर कार्य करते हैं और बाद में वो सक्रिय राजनीति में फिर से लौट करके आ जाते हैं, चुनाव वगैरह लड़ने पहुंच जाते हैं। तो निश्चित रूप से उनकी निष्पक्षता के ऊपर में जब वो राज्यपाल के रूप में कार्य कर रहे थे या भविष्य में करेंगे, सवाल उठेंगे। जबकि अगर हम राष्ट्रपति के पद को देखें तो उसकी गरिमा एक हद तक अभी भी स्थापित है। हम लोग वहां पर देखते हैं कि गैर राजनीतिकता बड़े पैमाने पर हमें देखने को मिलती है और अगर उसका प्रतिबिंब हमें राज्यों के अंदर में देखने को भी मिले तो निश्चित रूप से विवाद घटाए जा सकते हैं। आइए स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। इस समाचार को पेज संख्या छह से लिया गया है। जीएस टू शासन संबंधी विषयों के साथ में इसको हम जोड़ सकते हैं। रॉन्ग सिग्नल अर्थात गलत संकेत। संदर्भ क्या है इसका? दरअसल केरल उच्च न्यायालय ने मलयालम समाचार चैनल मीडिया वन के संबंध में प्रसारण अनुमति को रद्द करने के सरकार के फैसले को सही ठहराया है। अगर हम बात करें इस समाचार चैनल की, तो केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा सुरक्षा संबंधी मंजूरी से इनकार करने के बाद सूचना और प्रसारण मंत्रालय अर्थात इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री ने इसके अपलिंक और डाउनलिंक सिग्नल के लिए चैनल की अनुमति को नवीनीकृत नहीं किया, क्योंकि सिक्योरिटी क्लियरेंस में गृह मंत्रालय ने इनकार कर दिया। अब यहां पर क्या विषय है? दरअसल जब यह मामला पहुंचा अदालत, तो अदालत के सामने अधिकारियों ने सील बंद लिफाफे में, ध्यान देना इस पर, कुछ दस्तावेज प्रस्तुत किए और अदालत इन दस्तावेजों से सहमत हो गई। स्टूडेंट्स, ये वाला पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण है। एक लंबे समय से हम लोग देख रहे हैं कि सरकार के द्वारा अदालतों के अंदर में कई सारे दस्तावेज, प्रमाण, सबूत सीलबंद लिफाफे में प्रस्तुत किए जा रहे हैं और न्यायपालिका के द्वारा इनको स्वीकार भी किया जा रहा है। कई सारे विषयों में कुछ जगहों पर इनकार भी किया है, लेकिन अधिकतर स्वीकार ही किया है। अब अगर सीलबंद लिफाफे में दस्तावेज दिए जाते हैं तो इसका अर्थ यह हुआ कि जो विपक्ष में है, मतलब कि जिसके खिलाफ केस चल रहा है, अगर यहां बात करें तो मीडिया वन की, तो मीडिया वन को यह मालूम नहीं चलेगा कि यहां पर इस लिफाफे के अंदर में जो दस्तावेज दिए गए हैं उनमें क्या लिखा था। जबकि अगर हम प्राकृतिक न्याय के सिद्धांतों को देखें तो दूसरे पक्ष को हमेशा इस बात को जानने का हक होता है कि आखिर उसके खिलाफ तर्क क्या दिया गया है, मतलब कि सबूत छिपा दिया गया और अदालत ने मान भी लिया। तो इस संबंध में बड़ी सारी चिंताएं उभर करके आ रही हैं। अदालत का जो फैसला है वो न्याय शास्त्र के खिलाफ जाता है, क्योंकि मौलिक अधिकारों पर कोई भी प्रतिबंध न केवल उचित होना चाहिए बल्कि आनुपातिकता। आनुपातिकता का अर्थ स्टूडेंट्स ये हुआ यहां पर कि चिंताएं किस प्रकार से हैं और कदम किस प्रकार के उठाए गए। मान लीजिए कहीं पर लोग धरना प्रदर्शन कर रहे थे शांतिपूर्ण तरीके से, हथियार भी उनके पास नहीं थे, और उनके ऊपर में गोली चलाने का आदेश दे दिया गया। तो कहने का अर्थ यहाँ पर यह हुआ कि जिस हिसाब से प्रदर्शन कर रहे थे और जिस हिसाब से उनको दंड दिया गया, दंड बहुत अधिक है। वही विषय यहाँ पर भी है कि मीडिया वन के द्वारा आखिर ऐसा क्या किया गया कि सरकार के द्वारा इतने बड़े कदम को उठाया गया। अब इसके माध्यम से मीडिया की आजादी, सूचना के प्रसार की आजादी, सूचना के उपभोग की स्वतंत्रता, जो कि भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार अनुच्छेद उन्नीस वन ए से संबंधित हैं, वो सब खतरे में आ गए। यहाँ पर यह बात समझने वाली है कि सरकार ने मीडिया वन को जिस विषय को लेकर प्रतिबंधित किया है वो विषय राष्ट्रीय सुरक्षा के बताए जा रहे हैं, लेकिन ये चैनल राष्ट्रीय सुरक्षा को किस प्रकार से खतरे में डाल रहा था, ये बात जानने का हक उसके व्यूवर्स को भी है, चैनल के अधिकारियों को भी है। अगर हम न्यायपालिका को देखें तो उन्होंने कई बार इस बात को कहा भी है कि राष्ट्रीय सुरक्षा के आधार पर सरकार को फ्री पास नहीं दिया जा सकता, मतलब कुछ भी करने नहीं दे सकते। जैसे पेगासस मामला, जो कि एक स्पाईवेयर रहा, इजराइल के द्वारा बनाया गया, उनकी एक संस्था के द्वारा कहा गया कि इसके द्वारा बहुत से लोगों की जासूसी की गई है और निजता के अधिकार को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर न्यायपालिका के द्वारा कदम उठाए गए, जांच समिति बनाई गई। लेकिन एक बात यहाँ पर यह भी ध्यान देने वाली है कि राष्ट्रीय सुरक्षा के मामलों में न्यायिक समीक्षा की जो गुंजाइश है वो काफी कम होती है और अगर किसी चैनल को संचालित करने के लिए दी गई अनुमति को इस प्रकार से रद्द किया जाएगा और वो भी राष्ट्रीय सुरक्षा, गोपनीय खुफिया दावों, इन सब के आधार पर, और अगर ये चीज और आगे बढ़ती है तो निश्चित रूप से लोकतंत्र का चौथा स्तंभ मीडिया, उसकी आजादी बहुत बड़े खतरे में आ जाएगी, जो कि निश्चित रूप से दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के लिए शुभ नहीं कहा जा सकता है। अगला समाचार विज्ञान और प्रौद्योगिकी से संबंधित है, इसे हम जी एस थ्री के साथ में जोड़ सकते हैं। और आपके सामने जो चित्र है ये एक नाभिकीय संयंत्र का है और इस नाभिकीय संयंत्र को नाम दिया गया है वैज्ञानिकों के द्वारा टोकामक। दरअसल इस तरह के जो नाभिकीय संयंत्र हैं ये विशेष रूप से नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया को ध्यान में रख करके डिजाइन किए जाते हैं। इस अवधारणा को सोवियत वैज्ञानिकों इगोर टैम और आंद्रेई सखारोव के द्वारा लाया गया था और इसके माध्यम से इस बात का प्रयास किया जाना था कि सूर्य के समान ऊर्जा के एक स्रोत का धरती पर ही निर्माण किया जाए जो कि ऊर्जा संबंधी हमारी आवश्यकताओं को पूर्ण कर सके। इस संदर्भ में चीन के प्रायोगिक उन्नत superconducting tokamak, experimental advanced superconducting tokamak ने जनवरी 2022 में 1056 सेकंड के लिए प्लाज्मा को 70 मिलियन डिग्री सेल्सियस पर बनाए रखा। बहुत उच्च तापमान पर प्लाज्मा की अवस्था को हम देखते हैं जिसके माध्यम से बड़ी मात्रा में ऊर्जा का उत्पादन होता है। सूर्य के अंदर में हम जब पदार्थों को देखते हैं तो वो प्लाज्मा की अवस्था में ही पाए जाते हैं, लेकिन इसके लिए तापमान बहुत अधिक करना पड़ता है, जो कि आप यहां देख भी रहे हैं 70 मिलियन डिग्री सेल्सियस। फरवरी 2022 में ऑक्सफोर्डशायर ब्रिटेन के अंदर में संयुक्त यूरोपीय torus, joint European torus thermonuclear fusion अर्थात नाभिकीय संलयन प्रयोग में 59 मेगाजूल ऊर्जा का उत्पादन किया गया। आप लोग नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया को जानते हैं, जहां पर नाभिकीय पदार्थों के विखंडन के माध्यम से ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है। पूरी दुनिया के अंदर में ऐसे नाभिकीय संयंत्र आप खूब देखते हैं, भारत के अंदर में भी हैं। लेकिन ऊर्जा के उत्पादन की प्रक्रिया के संदर्भ में नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया काफी लंबे समय से चर्चा में रही है। प्रसिद्ध वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन ने E is equal to M C square के अपने समीकरण के माध्यम से इस बात को और आगे बढ़ाया था कि पदार्थों के जुड़ने से भी ऊर्जा का उत्पादन होता है। तो अब यहां पर आप लोग ध्यान दें, इस तरह के जो संयंत्र बनाए जाएंगे और नाभिकीय संलयन की हम लोग बात करते हैं तो मैंने पहले ही बता दिया है कि नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया में पदार्थ के टूटने से ऊर्जा का उत्पादन है और यहां पर जुड़ने से, संलयन में जुड़ने से ऊर्जा का उत्पादन होगा। आप यहां पर देख सकते हैं कि ट्राइटियम और ड्यूटेरियम ये हाइड्रोजन के ही रूप होते हैं। एक और होता है प्रोटियम। तो ये ट्राइटियम ड्यूटेरियम के मिलने से कुछ मुक्त इलेक्ट्रॉन पैदा होंगे, अधिकांश मात्रा में ऊर्जा और हीलियम का उत्पादन होगा और जो हीलियम है इससे पर्यावरण को नुकसान भी नहीं होगा और जो कुछ रेडियो एक्टिव पदार्थ यहाँ पर होंगे उनको आसानी से निस्तारित किया जा सकता है। ड्यूटेरियम और ट्राइटियम के बारे में मैंने अभी आपको बताया कि ये एक प्रकार के हाइड्रोजन के ही रूप है, उसी के आयन है। अच्छा, ट्राइटियम को बनाने के लिए हमें लिथियम की जरूरत पड़ेगी और धरती के अंदर में अगर हम लिथियम की बात करें तो अभी तक जो हमारी जानकारी के अनुसार इसके स्रोत हैं उनके माध्यम से एक हजार वर्षों तक लिथियम मिलता रहेगा, जिसके माध्यम से हम ट्राइटियम को बना सकते हैं। लेकिन यहाँ सबसे बड़ी चुनौती ये है कि नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया को निर्धारित करने के लिए, उसे शुरू करने के लिए एक ऐसे नाभिकीय संयंत्र का निर्माण जहां पर यह पूरी प्रक्रिया घट सके। दरअसल इस प्रकार का जो नाभिकीय संयंत्र है इसी को टॉरस या जैसे हमारे यहाँ पर वड़ा होता है कुछ इस तरीके से इसके आकार को निर्धारित किया गया। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ से गैसेस यहाँ पर प्रवेश करेंगी। इसके अलावा यहाँ पर प्लाज्मा को नियंत्रित करने के लिए मैग्नेट्स का निर्माण किया गया है, बगल में थर्मल शील्ड्स लगाई गई हैं और इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जब प्लाज्मा यहाँ पर बनेगा तो मैग्नेटिक फील्ड के अंदर में ये जो प्लाज्मा की वजह से जो ऊर्जा उत्पन्न होगी, इस ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए यहाँ पर पानी का प्रयोग किया जाएगा। हम लोग इस बात को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि पानी के माध्यम से हम ऊर्जा का स्थानांतरण कर सकते हैं। यहां से हम ठंडे पानी को लेकर के जाएंगे और यहां से गर्म पानी बाहर निकलेगा और इससे ऊर्जा का स्थानांतरण भी हो जाएगा और अपशिष्ट पदार्थ के रूप में हीलियम निकलेगी, जिससे पर्यावरण को नुकसान भी नहीं होगा। लेकिन ये सुनने में जितना आसान लगता है, इसको बनाना और इसके अलावा इससे संबंधित अन्य तकनीकी जटिलताओं को हल करना यह बड़ा कठिन कार्य है। निश्चित रूप से दुनिया के वैज्ञानिकों ने इस प्रोजेक्ट को हाथ में लिया है और इंटरनेशनल थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंटल रिएक्टर को बनाने के लिए प्रयासरत हैं वो। तो निश्चित रूप से ये जो भी सफलताएं हैं ये आगामी बड़ी सफलता की तरफ एक इशारा मात्र है और 2035 तक हाइड्रोजन परमाणुओं को हीलियम परमाणुओं के साथ में जोड़ करके 500 मेगावाट बिजली उत्पन्न करने के लिए एक वैश्विक प्रयोग को आगे बढ़ाया जा रहा है। टोकामैक के बारे में हम पहले ही बात कर चुके हैं कि सोवियत भौतिकविदों ने इस अवधारणा को लाया था। इगोर टैम, आंद्रे सखारोव के बाद पहले ही हो चुकी है। अगर हम भारत की बात करें तो 1955 में जिनेवा में पहली शांति के लिए परमाणु बैठक के अंदर में होमी जहांगीर भाभा सर ने थर्मोन्यूक्लियर फ्यूजन के माध्यम से ऊर्जा के उत्पादन के रूप में भविष्य की अवधारणाएं सामने रखी थी। और भारत के अंदर में गांधीनगर में इंस्टीट्यूट फॉर प्लाज्मा रिसर्च और Saha institute of nuclear physics में हॉट प्लाज्मा प्रोजेक्ट जो कि कोलकाता में स्थित है, भारत में परमाणु संलयन अनुसंधान में अग्रणी भूमिका निभा रहे हैं। स्टूडेंट्स, अब बात कर लेते हैं मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्नों की। और पहला प्रश्न है, राज्य के कानून जो राज्य के बाहर के नागरिकों के अधिकारों को सीमित करते हैं, भारत के एक राष्ट्र होने के विचार के खिलाफ जाते हैं, व्याख्या कीजिए। 250 शब्द 15 अंक। अगर उत्तर की संरचना की बात करते हैं तो सबसे पहले जो वर्तमान संदर्भ है हरियाणा का, आंध्र प्रदेश का, शुरुआत आप वहां से करें। मुख्य भाग में इससे जुड़े हुए जो संवैधानिक विषय हैं इनको बताएं। फिर यहां पर बताएं कि आखिर ऐसा हो क्यों रहा है, कारण क्या है। फिर बात करें चुनौतियों की और आगे की राह की। उत्तर का सार ध्यान रखना, निष्कर्ष के अंदर में आप जब भी लिखें तो इस प्रकार से लिखें कि परीक्षक को यह मालूम चल जाए कि आप उत्तर किस चीज का लिख रहे थे, जिससे उसे प्रश्न को दोबारा नहीं देखना पड़ेगा। इस तरीके से आप इसको पूर्ण कर देंगे। अगला प्रश्न है, क्या राज्यपाल की संस्था संघीय ढांचे को तोड़ रही है? 150 शब्द। तो भूमिका में आप तमिलनाडु और पश्चिम बंगाल जो कि चर्चा में है, शुरुआत यहीं से करें। इसके बाद मुख्य भाग के अंदर में राष्ट्रपति और राज्यपाल की जो स्थिति है इसको बता सकते हैं आप। संविधान में जो विषय है खासतौर पर अनुच्छेद एक उसके साथ में जोड़ दीजिए। निर्वाचित और गैर निर्वाचित कार्यपालिका में एक समन्वय होना चाहिए, इसके ना होने से किस प्रकार के तनाव पैदा होते हैं इनको आप बता सकते हैं। और अंत में उत्तर का सार, और इस बात को जरूर बताएं कि बातचीत एक बेहतर विकल्प सिद्ध हो सकता है। और अंबेडकर सर का जो स्टेटमेंट मैंने आपको बताया था, अगर उसको आप लिख देते हैं तो निश्चित रूप से जो आपके तर्क हैं वो और मजबूत हो जाते हैं। स्टूडेंट्स, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और इसको अपने मित्रों के साथ में आप साझा कर सकते हैं ताकि उपयोगी जानकारियां अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच सके। हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को प्रेस कर देंगे तो सारे नोटिफिकेशंस आप तक समय से पहुंचते रहेंगे। इस पूरी क्लास में मेरे साथ बने रहने के लिए आप सभी का बहुत शुक्रिया।